नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इन्फिनिटी नॉलेज में। तो दोस्तों, ईरान की साइड से काफ़ी इंटरेस्टिंग न्यूज़ निकल कर सामने आई है। तो क्या है ये न्यूज़, आइए इस वीडियो में डिस्कस करते हैं। तेहरान वर्ष 2015 से परमाणु समझौते का अनुपालन करेगा, लेकिन यह तब संभव है जब वॉशिंगटन इस्लामिक रिपब्लिक देश से प्रतिबंध हटाएगा। इस बात को ईरान के सर्वोच्च नेता अयातुल्ला अली खामेनी ने रविवार को कही। अमेरिका ने पांच अन्य महाशक्तिशाली देशों के साथ मिलकर ईरान के साथ 14 जुलाई 2015 को परमाणु समझौता किया था। संयुक्त व्यापक कार्रवाई योजना यानी जेसीपीओए को ही परमाणु डील के नाम से जाना जाता है। समझौते के तहत परमाणु हथियारों को विकसित करने के लिए ईरान की यूरेनियम सुविधाओं पर प्रतिबंध लगा दिए गए थे। साल 2018 में समझौते को ईरान के लिए लाभदायी बताया गया था और उसके बाद अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप इससे बाहर आ गए थे और उन्होंने ईरान पर नए तरीके के प्रतिबंध भी लगा दिए थे, जिससे ईरान की अर्थव्यवस्था पर काफ़ी बुरा असर देखने को मिला था। एयरफोर्स कमांडो के साथ बैठक के बाद सरकारी टीवी ने खामेनी के हवाले से कहा कि ईरान ने अपने सभी वादों को पूरा किया है, अब अमेरिका उन पर से प्रतिबंध हटा ले। और उन्होंने कहा कि जब हमें सही तरीके से यकीन हो जाएगा कि अमेरिका ने अपने प्रतिबंध हटा लिए हैं तो हम फिर से इसमें शामिल हो जाएंगे, मतलब परमाणु समझौते में फिर से दोबारा शामिल हो जाएगा ईरान। और ईरान के सभी अधिकारियों ने इस बात पर सहमति जताई। पिछले महीने अमेरिका के राष्ट्रपति बदले हैं और अब वहां का पदभार जो बाइडन संभाल रहे हैं। और जो बाइडन ने कहा, अगर ईरान अपने समझौते के तहत अनुपालन करता है तो वाशिंगटन भी सकारात्मक रवैया अपनाएगा। ईरान लगातार यह बात कह रहा है कि अगर अमेरिका प्रतिबंध हटाता है तो वह उन कामों को जल्द से जल्द बंद कर देगा जिस पर पश्चिमी देश विरोध जताते हैं। ईरान ने बैलिस्टिक मिसाइल कार्यक्रम और पश्चिम एशिया में तेहरान के प्रभुत्व को लेकर किसी भी तरीके की बातचीत करने से मना किया है, क्योंकि पश्चिम एशिया में सऊदी अरब के साथ उनका युद्ध लंबे समय से चल रहा है। Thanks for watching this video.